नमस्कार दोस्तों, जापान के पूर्व pm shinzo आबे की हत्या, यह न्यूज़ जितना दुखद जापान के लिए है उतना ही दुखद भारत समेत पूरे विश्व के लिए है, क्योंकि शिंजो आबे को एक शांति को प्रमोट करने वाले नेता के रूप में पूरे विश्व में जाना जाता था तथा भारत के साथ इनके जो रिश्ते हैं बहुत ही मधुर रहे हैं। इनकी हत्या उस समय कर दी गई जब वो नारा में एक चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे, तो उस समय नारा के एक निवासी तेत्सुया यामागामी ने इनकी गोली मार के हत्या कर दी और उस समय इनकी उम्र मात्र सड़सठ वर्ष की थी। इनका जन्म 21 सितंबर उन्नीस सौ चौवन को टोक्यो में हुआ और ये जापान के सबसे लंबे समय तक रहने वाले प्रधानमंत्री रहे और ये कुल चार बार जापान के प्रधानमंत्री चुने गए। इनका जो संबंध वो लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी से है, ठीक है, इनका जो संबंध है लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी से है। ये पहली बार जो है 2006 में एक साल के लिए प्रधानमंत्री चुने गए और उसके बाद 2012 से 20 तक इन्होंने प्रधानमंत्री का पद संभाला। जब ये 2006 में प्रधानमंत्री चुने गए थे उस समय इन्होंने जो इस्तीफा दिया उसका कारण ये था कि उस समय भी इनको अल्सरेटिव कोलाइटिस थी। ये एक अल्सर नामक बीमारी है जिनके पेट में बचपन से है। ये बीमारी जब बढ़ रही थी इन्होंने 2006 में इस्तीफा, 2007 में इस्तीफा दे दिया। उसके बाद 2020 में जो इन्होंने इस्तीफा दिया उसका भी कारण अल्सरेटिव कोलाइटिस थी। इसी बीमारी की चलते इन्होंने इस्तीफा दिया क्योंकि डॉक्टर ने इन्हें आराम की सलाह दी थी। ये अपने परिवार के पहले नेता नहीं थे जो प्रधानमंत्री के पद पर पहुंचे। इनका पूरा परिवार, इनका खानदान जो है वो राजनीतिक रहा है। इनके जो दादा किसी नोबुसुके उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर 1960 तक जापान के प्रधानमंत्री रहे। इनके जो पिता हैं आबे शिंतारो, ये भी राजनीति में सक्रिय रहे हैं। शिंजो आबे अपने पहले कार्यकाल में अगस्त 2007 में भारत आए। उस समय उन्होंने भारत और जापान के संबंधों को लेकर एक अहम भाषण दिया जिसे दो सागरों का मिलन के रूप में याद किया जाता है। 2007 में मनमोहन सिंह की गवर्नमेंट थी, उस समय ये पहली बार भारत की यात्रा पे आए थे और उन्होंने संसद में जाके भाषण दिया था। शिंजो आबे 2014 में गणतंत्र दिवस की परेड में मुख्य अतिथि के रूप में भारत में बुलाए गए और जापान की तरफ से परेड में आने वाले ये पहले प्रधानमंत्री थे। शिंजो आबे इसके बाद 2015 और 2017 में भारत की यात्रा पे आए। वर्ष 2021 में शिंजो आबे को भारत के दूसरे सबसे बड़े नागरिक सम्मान पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया और अभी हाल ही में सुभाष चंद्र बोस जी के 125वें जन्म दिवस पर शिंजो आबे को नेताजी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ये शिंजो आबे के बारे में संक्षिप्त जानकारी था और आज इसी के साथ विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।